Hello guys, welcome back to my YouTube channel Poonam's Mantra. So friends, इस सेक्शन में हम वन टू हंड्रेड तक के क्वेश्चंस जो हैं एल टी कमीशन के डिस्कस करेंगे। प्रीवियस वीडियो में मैंने one hundred one to one seventy जो क्वेश्चंस हैं वो डिस्कस किए हैं पार्ट वन में। अब पार्ट टू में हम वन से लेके हंड्रेड क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। अगर आपने प्रीवियस पार्ट नहीं देखा है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, अधोलिखित ग्रंथों में भारतीय इतिहास में कौन सा प्राचीनतम माना जाता है? तो इसका आंसर आएगा option B Rigveda. Question number two है, आल्हा किस ऋतु में गाए जाते हैं? सो इसका आंसर आएगा ऑप्शन ए वर्षा ऋतु। स्वयंभू, थर्ड क्वेश्चन है, स्वयंभू ने किस भाषा में रचना की है? सो इसका आंसर आएगा ऑप्शन डी अपभ्रंश। क्वेश्चन नंबर फोर है, धर्म की रसा रसात्मक अनुभूति ही भक्ति है और अथवा प्रेम और श्रद्धा के योग का नाम भक्ति है, किस विद्वान द्वारा परिभाषित दी परिभाषाएं दी गई हैं? सो इसका आंसर आएगा option C Acharya Ramchandra Shukla. Question number five है, दिव्य प्रबंधम संग्रह किस के, किसके पद हैं? सो इसका आंसर आएगा ऑप्शन बी अलवर संत। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, संयुक्त रूप से ब्रह्म सूत्र, उपनिषद और तथा भागवत को क्या नाम दिया गया है? सो इसका आंसर आएगा ऑप्शन डी प्रस्थानत्रयी। क्वेश्चन नंबर सेवन है, निम्नलिखित में से कौन सी रचना मुल्ला दाऊद की है? सो इसका आंसर आएगा option B Chandayat Chandayat. Question number eight जो है, इसका कंफर्म आंसर गाइस मुझे पता नहीं है, अगर आपको पता हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, काव्य को पंद्रहवीं विधा किसने कहा है? सो इसका आंसर आएगा ऑप्शन डी राजशेखर ने। <coughs> क्वेश्चन नंबर टेन है, औचित्य संप्रदाय के व्यवस्थापक कौन है? सो इसका आंसर आएगा option B Acharya Kshemendra. Question number eleven है, लाटी रीति की खोज किसने की? इसका आंसर आएगा ऑप्शन ए रुद्रट ने। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, यूनानी शब्द मीथोस का अर्थ क्या है? सो, इसका आंसर ए और बी ऑप्शन में से एक आएगा। आई थिंक इसका आंसर ऑप्शन बी होगा। सो, अगर आपको सही आंसर इसका पता हो तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, आचार्य रामचंद्र शुक्ला आलोचकों की किस श्रेणी में आते हैं? सो, इसका आंसर आएगा ऑप्शन बी रसवादी। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, कविता मूलतः जीवन की समालोचना है, किसने कहा है? सो इसका आंसर आएगा option A Matthew Arnold.
क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, अनेकार्थी मंजरी, अनेकार्थ मंजरी की रचना किसने की? तो इसका आंसर आएगा ऑप्शन बी नंददास ने। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, उचित शब्द के से रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। गद्य शिक्षण से शब्द भंडार तथा डैश वृद्धि होती है। सो इसका आंसर आएगा ऑप्शन डी लेखन। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, गद्य शिक्षण के मुख्य प्रकार हैं। सो फ्रेंड्स इसका थ्री हो सकता है, ऑप्शन सी हो सकता है। क्वेश्चन नंबर एटीन है, गद्य कौशल में डैश नितांत आवश्यक है। सो एटीन का आंसर आएगा ऑप्शन डी संप्रेषण की पूर्णता। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, गद्य शिक्षण से डैश शक्ति का विकास होता है। सो इसका आंसर आएगा ऑप्शन सी रचनात्मक। शुद्ध शब्द उच्चारण का विकास डैश शिक्षण से किया जाता है। सो, इसका आंसर फ्रेंड्स ये डाउटफुल ही है। इसका फिर गद्य और उच्चारण, उच्चारण भी हो सकता है, गद्य भी हो सकता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, मूल्यांकन आयाम के प्रवर्तक हैं। इसका आंसर आएगा ऑप्शन बी ब्लूम। ट्वेंटी टू है, शिक्षा प्रक्रिया के मुख्य उद्देश्य हैं। सो इसका आंसर आएगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, बालकों के आकलन का आधार है। सो इसका आंसर आएगा ऑप्शन बी व्यवहार परिवर्तन। क्वेश्चन ट्वेंटी फोर है, कृष्ण का सर्वप्रथम उल्लेख किस रचना में मिलता है? तो इसका आंसर आएगा ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं, क्योंकि महाभारत में कृष्णा का सर्वप्रथम उल्लेख मिलता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, खने खने नैन कोई अनुसरई किस कविता की पंक्तियां हैं? सो इसका आंसर आएगा ऑप्शन ए विद्यापति। ट्वेंटी सिक्स है, इनमें से अष्टछाप का कवि कौन नहीं है? सो इसका आंसर आएगा option C Narottam Das. Twenty seven है, बांग्ला में सबसे प्रसिद्ध रामायण कौन सी है? सो इसका आंसर आएगा ऑप्शन बी कृतिवास रामायण। ट्वेंटी एट है, जानकी विजय के रचयिता कौन है? इसका आंसर आएगा option D Bhabhuti. Twenty nine है, अधोलिखित में से कौन सा कवि रीतिवाद रीतिबद्ध नहीं है? सो इसका आंसर आएगा ऑप्शन ए द्विज द्विजदेव। थर्टी है, घनानंद किस नर्तकी से बेहद प्यार करते थे? तो इसका आंसर आएगा ऑप्शन डी सुजान। थर्टी वन है, रीतिकाल भक्ति काल के दिए की लौ का कजल है किसने कहा? सो गाइस इसका आंसर भी मुझे कंफर्म नहीं है, अगर आपको पता हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। क्वेश्चन थर्टी टू है, कवित रत्नाकर किसकी रचना है? सो इसका आंसर है option A Senapati. Question number thirty three है, बिहारी लाल का जन्म किस सन में हुआ है? सो फ्रेंड्स यहाँ सन पूछा है तो फिफ्टीन नाइन्टी फाइव में जो है वो बिहारी लाल का जन्म हुआ है। सो उस हिसाब से इसके ग्रेस मार्क्स आप, आपको मिल जाएंगे क्योंकि इसमें ऑप्शन ही नहीं है।
सो थर्टी थ्री का आपको वन मार्क ग्रेस मिल सकता है। क्वेश्चन थर्टी फोर है, रघुनाथ अलंकार किसकी रचना है? सो फ्रेंड्स, रघुनाथ अलंकार जो है इसका आंसर भी मुझे कंफर्म नहीं है। थर्टी फाइव है, इनमें से कौन सी रचना केशव की है? सो इसका आंसर आएगा ऑप्शन सी पद्माभरण। फ्रेंड्स, जो आंसर हमें कंफर्म नहीं हुए हैं वो अगर आपको कंफर्म है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं ताकि बाकी बाकियों को भी उनके आंसर्स पता चल सकें। क्वेश्चन थर्टी सिक्स है, भाषा योग वशिष्ठ के रचयिता कौन है? तो इसका आंसर आएगा option B Ram Prasad Niranjani. Question number thirty seven है, नए जमाने की मुकरी के लेखक कौन है? सो इसका आंसर आएगा option D Bharatendu. Question number thirty eight है, हिंदी रंगमंच का जनक किसे माना जाता है? तो इसका आंसर आएगा option B Bharatendu Harishchandra. Question number thirty nine है, मैथिली शरण गुप्त, गोपाल शरण सिंह, गया प्रसाद शुक्ल किस युग के कवि माने जाते हैं? सो इसका आंसर आएगा ऑप्शन बी द्विवेदी युग के। क्वेश्चन फोर्टी, राष्ट्रीय वीणा और त्रिशूल तरंग किसकी रचनाएं हैं? सो इसका आंसर आएगा ऑप्शन ए गया प्रसाद शुक्ल स्नेही की। क्वेश्चन फोर्टी वन है, बासवदत्ता युगधारा तथा कुणाल किसकी रचनाएं हैं? सो इसका आंसर आएगा option A Sohanlal Dwivedi. Forty two है, जब वेदना के आधार पर स्वानुभूतियों के व्यक्ति होने लगती है तो उसे हिंदी में छायावाद के नाम से अभिहित किया गया है। यह परिभाषा किसकी है? सो इसका आंसर आएगा option A Jaishankar Prasad. Question number forty three है, नीरजा यामा दीपशिखा सांध्य गीत किसकी रचनाएं हैं? इसका आंसर आएगा option B Pant. Question number forty three था ये, फोर्टी थ्री का आंसर जो है वो आएगा ऑप्शन डी, ऑप्शन डी आएगा इसका आंसर महादेवी की। Okay, question number forty two का मैंने आंसर बताया option A Jaishankar Prasad, forty three का आंसर बताया option D Mahadevi. Question number forty four है, छायावाद के बृहद त्रयी में कौन सा कवि नहीं है? सो इसका आंसर आएगा option B Dinkar. Forty five है, छायावाद स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह है, किसने कहा? सो इसका आंसर आएगा ऑप्शन सी डॉक्टर नगेंद्र ने। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स है, युगधारा प्यासी पथराई आंखों आंखें एवं भस्मांकर के रचयिता कौन है? सो इसका आंसर आएगा option B Nagarjuna. Question number forty seven है, नाइनटीन थर्टी फाइव ईस्वी में यूरोप में कहाँ प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना हुई? सो इसका आंसर आएगा option A Paris. Forty eight है, प्रगतिवादी काव्य दृष्टि क्या है? सो इसका आंसर आएगा ऑप्शन ए वर्ग चेतना प्रधान। फोर्टी नाइन है, निम्नलिखित में से प्रथम तार सप्तक में कौन सा कवि है? सो इसका आंसर आएगा ऑप्शन सी अज्ञेय। फिफ्टी है, डॉक्टर शंभुनाथ सिंह के अनुसार नवगीत परंपरा के सूत्रधार कौन है? सो इसका आंसर आएगा ऑप्शन सी नागार्जुन। फिफ्टी वन है, धर्मवीर भारती और लक्ष्मीकांत वर्मा ने नई कविता की किस पत्रिका का संपादन किया है? सो इसका आंसर आएगा ऑप्शन सी नए पत्ते।
फिफ्टी टू इतिहास पुरुष धरती और स्वर्ग के लेखक कौन है? सो इसका आंसर आएगा option B doctor Devraj. Fifty three है, समकालीन कविता की काल सीमा प्राय क्या मानी गई है? सो इसका आंसर आएगा ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन फिफ्टी फोर है, मैथिली गद्य की प्रथम रचना किसे माना गया है? सो इसका आंसर आएगा ऑप्शन सी वर्ण रत्नाकर ज्योतिश्वर रचि रचित। क्वेश्चन फिफ्टी फाइव है, नाटक जारी है के रचनाकार कौन है? सो इसका आंसर आएगा option A Leeladhar Jagudi. Fifty six है, निबंध बखरा वियुक्त चिंतन है किसका कथन है? इसका आंसर आएगा option A Addison. Question fifty seven है, रामायण का समय काशी मणिकर्णिका आदि भारतेंदु के निबंधों का विषय क्या है? सो फिफ्टी सेवन का आंसर आएगा ऑप्शन ए इतिहास। फिफ्टी एट है, अंतर अंतस्थल तरलगनी मरी खाल की हाय निबंध संग्रहण के लेखक कौन है? इसका आंसर आएगा ऑप्शन ए आचार्य चतुरसेन। फिफ्टी नाइन है, श्रृंखला की कड़ियाँ किसकी रचना है? सो इसका आंसर आएगा ऑप्शन ए महादेवी वर्मा की। सिक्सटी है, कौन तू फुलवा बीनन हारी के रचयिता कौन है? इसका आंसर आएगा ऑप्शन सी विद्या निवास मिश्र। सिक्सटी वन है, शिव प्रसाद सिंह सितारे हिंद का पहला निबंध कौन सा है? इसका आंसर आएगा ऑप्शन बी कुटज। सिक्सटी टू है, परीक्षा गुरु उपन्यास कब लिखा गया? इसका आंसर आएगा ऑप्शन ए एटीन एटी टू में। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री है, अमृत और विष के रचनाकार कौन है? इसका आंसर आएगा ऑप्शन ए अमृतलाल नागर। सिक्सटी फोर है, मुझे चांद चाहिए उपन्यास के लेखक कौन है? इसका आंसर आएगा ऑप्शन सी सुरेंद्र नाथ वर्मा, सुरेंद्र वर्मा। सिक्सटी फाइव है, मित्रों मरजानी जिंदगी नामा डार से बिछुड़ी किसके उपन्यास हैं? इसका आंसर आएगा ऑप्शन डी कृष्णा सोबती। सिक्सटी सिक्स है, प्रसाद प्रसाद जी की प्रकाशित पहली कहानी कौन सी थी? इसका आंसर आएगा ऑप्शन ए ग्राम। सिक्सटी सेवन है, सचेतन कहानी आंदोलन का प्रवर्तक किसे माना जाता है? इसका आंसर आएगा ऑप्शन सी महीप सिंह। सिक्सटी एट है, नई कहानी का प्रारंभ किसकी कहानियों से माना जाता है? इसका आंसर आएगा option B Nirmal Verma. Sixty nine है, रैन बसेरा अतिथि देवो भव किसके कथा ग्रंथ है? इसका आंसर आएगा option C Abdul Bismillah. Question number seventy का आंसर मुझे कंफर्म नहीं है गाइस। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन है, किस प्रसादोत्तर नाटककारों में निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है? सो इसका आंसर आएगा ऑप्शन ए उपेंद्र नाथ अशक्त। सेवेंटी टू है, लॉन्जाइनस द्वारा प्रतिपादित काव्य सिद्धांत कौन सा है? इसका आंसर आएगा ऑप्शन ए औदात्य। सेवेंटी थ्री है, सस्यूर स्कोलोवस्की रोमन योकोवसन किस साहित्य धारा से जुड़े थे? इसका आंसर भी कंफर्म नहीं है। सेवेंटी फोर है, आर्स पोएतिका किस रचना शिल्प में रचित है? इसका आंसर आएगा ऑप्शन ए गद्य। सेवेंटी फाइव है, मछली पानी में रहती है, इस इस वाक्य में का किस कारक का चिन्ह है? सो इसका आंसर आएगा ऑप्शन बी अधिकरण। जिसका किस सर्वनाम का यौगिक रूप है? इसका आंसर आएगा ऑप्शन सी, सेवेंटी सिक्स का आंसर आएगा ऑप्शन सी जो। सेवेंटी सेवन है, धातु में ना जोड़ने से क्या बनता है? सो इसका आंसर आएगा ऑप्शन बी सामान्य क्रिया। सेवेंटी एट है, व्योम का समानार्थी शब्द क्या है? इसका आंसर आएगा ऑप्शन सी अंबर। सेवेंटी नाइन है, ओजस्वी का विलोमार्थी शब्द कौन सा है? तो इसका आंसर आएगा ऑप्शन सी निस्तेज। एटी है, आंधी के आम मुहावरे का अर्थ क्या है? इसका आंसर आएगा ऑप्शन सी सस्ती वस्तुएं। एटी वन है, मुंह में रख देना मुहावरे का अर्थ क्या है? इसका आंसर आएगा ऑप्शन बी सामने कह देना। एटी टू है, होंठ चाटना का अर्थ है, इसका आंसर आएगा ऑप्शन ए किसी खाद्य पदार्थ का मजा लेना। क्वेश्चन नंबर एटी थ्री है, चूहा का पर्यायवाची क्या है? इसका आंसर आएगा ऑप्शन डी मुश्क। एटी फोर है, स्मरण का विलोम शब्द क्या है? इसका आंसर आएगा ऑप्शन बी विस्मरण। अतिक्रमण में उपसर्ग कौन सा है? एटी फाइव का आंसर आएगा ऑप्शन ए अति। एटी सिक्स है, भावों विचारों संवेदनाओं के दान प्रदान का क्या नाम है? इसका आंसर आएगा ऑप्शन सी संप्रेषण। एटी सेवन है, film video internet TV radio संप्रेषण के कैसे रूप हैं? सो एटी सेवन का आंसर आएगा ऑप्शन सी जनसंचार माध्यम। क्वेश्चन नंबर एटी एट है, वाचन कितने प्रकार का होता है? इसका आंसर आएगा ऑप्शन ए दो प्रकार का। एटी नाइन है, पत्रकारिता का मूल उद्देश्य अधोलिखित में से कौन सा है? इसका आंसर आएगा ऑप्शन बी अभिव्यक्तियों की स्वतंत्रता की रक्षा। नाइन्टी है, इंग्लैंड की संसद ने प्रेस स्वतंत्रता किस सन में स्वीकार की? इसका आंसर आएगा option C seventeen eighty. Question number ninety one to ninety five तक अंग्रेजी के शब्दों का हिंदी में उचित पारिभाषिक शब्द चुनिए। सो नाइन्टी वन है अप्रूवल, अप्रूवल का आंसर आएगा ऑप्शन सी अनुमति। नाइन्टी टू है डेफेड पे, तो नाइन्टी टू का आंसर आएगा ऑप्शन सी वेतन वृद्धि। नाइन्टी थ्री है आ, नहीं जो नाइन्टी वन है अप्रूवल का आंसर आएगा ऑप्शन सी अनुमति, और नाइन्टी टू का आंसर आएगा ऑप्शन ए आस्थगित वेतन। नाइन्टी टू का ए ऑप्शन होगा आस्थगित वेतन। क्वेश्चन नाइन्टी थ्री है एक्टिंग, एक्टिंग का आंसर आएगा ऑप्शन बी कार्यकारी। नाइन्टी फोर है स्पेशल मैसेंजर, सो नाइन्टी फोर का आंसर आएगा ऑप्शन डी विशेष दूत। नाइन्टी फाइव है सैंक्शन, नाइन्टी फाइव का आंसर जो है सैंक्शन का अर्थ होता है मंजूरी, मंजूरी भी हो सकता है, यस मंजूरी ही होगा। तो सैंक्शन का जो नाइन्टी फाइव का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी मंजूरी। नाइन्टी सिक्स है कौन सा छंद दोहा और रोला छंदों को मिलाकर बनता है? सो नाइन्टी सिक्स का आंसर है ऑप्शन ए कुंडलियाँ। नाइन्टी सेवन है लावनियों, ठुमरियों आदि को किस प्रकार के काव्य में रखेंगे? सो नाइन्टी सेवन का आंसर है ऑप्शन सी गीत। नाइन्टी एट है संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी, ये प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में है? सो इसका आंसर है option A three hundred forty three. Ninety nine राजभाषा विभाग स्वतंत्र रूप से किस सन में कार्य करने लगा? इसका आंसर है option B nineteen seventy five. Question number hundred है हिंदी पोर्टल कहाँ से शुरू हुआ? इसका आंसर है ऑप्शन डी मुंबई से। सो फ्रेंड्स ये थे फर्स्ट हंड्रेड क्वेश्चंस। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। One hundred one to one fifty के जो क्वेश्चन, वन सेवेंटी जो क्वेश्चंस हैं वो मैंने अ, अगली वीडियो में बना रखे हैं, प्रीवियस वीडियो में बना दिए हुए हैं। अगर आपको, आपने नहीं देखी है वो वीडियो तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर वो वीडियो देख सकते हैं। प्लीज़ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपका सपोर्ट मुझे मिलता रहे और लेटेस्ट वीडियो की अपडेट्स, अपडेट्स मैं आपके लिए लाती रहूँ और आपको टाइम टाइम पर मिलती रहें। Thank you.